All in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आ रही है कि STET परीक्षा 2019 परीक्षा कंडक्ट होने की जो डेट है वो जारी कर दिया गया है। बिल्कुल ऑफिस सभी स्टूडेंट्स को बताई जा रही है। तो दोस्तों, आप सभी के समक्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जारी की गई Official Letter है और इस वीडियो में मैं पूरी अपडेट आप लोगों को बताने वाला हूं। तो दोस्तों, पूरे वीडियो को अंत तक देखिए ताकि पूरी अपडेट आपको पता चले। और अगर आप अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में बेल आइकॉन है उसको दबा दे और हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर कर दे कि STET परीक्षा 2019 का डेट जो है जारी कर दिया गया है। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं सभी जिला पदाधिकारी, सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं विषय में कि राज्य के सभी जिला में दिनांक 28/1/2020 को माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि STET 2019 के आयोजन के संबंध में ये लेटर जो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आ चुकी है। दोस्तों, इसमें आप लोगों को मैं बता दूं कि STET में फॉर्म फिलअप करने की जो डेट आप लोगों को दी गई है, री फॉर्म फिलअप करने का 20 दिसंबर 2019 से 24 दिसंबर 2019 के बीच में आप सभी से आवेदन लिए जाएंगे। इसमें 10 वर्ष छूट दी गई है और कंप्यूटर वाले के लिए 8 वर्ष की छूट दी गई है। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आ रही है कि आपकी परीक्षा जो है STET परीक्षा 28 जनवरी 2020 को माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 दो पालियों में होना निर्धारित है, जिसका विवरण निम्नवत है। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि परीक्षा की तिथि 28 जनवरी 2020 को आपकी परीक्षा होगी। सबसे पहले अपने चैनल पे आप लोगों को ऑफिशियल अपडेट दी जा रही है, बिल्कुल ऑफिशियल। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं आपकी परीक्षा जो होगी दो पालियों में होगी, प्रथम पाली और द्वितीय पाली। प्रथम पाली जो आपकी परीक्षा होगी 10 बजे से साढ़े बारह बजे के बीच में आपका प्रथम पाली होगा और सेकंड पाली जो आपका होगा 2 बजे से लेकर साढ़े चार बजे के बीच में। प्रथम पाली जो होगा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 paper 1 का होगा 10 बजे से साढ़े दस बजे के बीच में। वहीं पे द्वितीय पाली जो होगी आपकी दो बजे से साढ़े चार बजे के बीच में सेकेंड पेपर की परीक्षा होगी। तो दोस्तों, वैसे स्टूडेंट जो लोग STET परीक्षा में अपीयर होने वाले हैं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी खुशखबरी है कि परीक्षा की डेट जारी कर दी गई है और इसमें सैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस शिक्षकों की बहाली होगी। इस परीक्षा को पास करने के बाद आपकी डायरेक्ट नंबर के आधार पे आपकी बहाली होगी, कोई भी आवेदन नहीं लिया जाएगा, आपके नंबर के आधार पे आपकी बहाली होगी। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके समक्ष है, अपना समय न गंवाते हुए परीक्षा की तैयारी में आप लोग जुट जाएं। आपकी परीक्षा जो है 28 जनवरी 2020 को होगी। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं। और दोस्तों, इस परीक्षा में आपकी बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज होगी, साथ में सभी परीक्षा केंद्रों पर जैमर की भी व्यवस्था होगी। तो दोस्तों दोस्तों देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति सही ढंग से पेपर कंडक्ट कराने को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति बायोमेट्रिक उपस्थिति के साथ साथ जैमर की प्रावधान भी उन्होंने किया है और आपकी परीक्षा जो है 28 जनवरी 2020 को होगी। बिल्कुल ऑफिशियल अपडेट आप लोगों को दी जा रही है। तो दोस्तों, इस तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकॉन उसको दबाइए, हो सके तो अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।